बॉर्णिंग सुदेंट्स क्लास को प्लीज टेक और बुक अब ग्रीन वर्ड ओके और पेज नंबर टू और वर्गोग लास्ट वीडियो मैंने आपको कार्बोहाइड्रेट के बारे में समझाया था किस फ्रूट्स में सीरियल में किन में कार्बोहाइड्रेट ज्यादा होत कि क्या प्रॉफिट होते हैं यह मैं से कॉंपर हुन्हें लाद अप्टेम करता है ठीक है जैसे कि लेबर होते है एक शॉकोलर एक पोर्परसन और यह एनलजी गिविंग कोड होता है ठीक है तो तोड़े विए गोईंग तो सी प्रोटीन जो की हमारा सेकेंड प्रोटीन होत किस किस में होता है ये स्बूएं ये लाद प्रोटीन के प्रोट प्रोटीन होता है रोटीन के होता है जैसी स्बूएं प्रोटीन, अर्ब्समु ऐले गोईंग, स्यूएंग, highlighting, ऐस किस स्वैपरससं। पिश, पीज, इसे प्रोटीन, में दूप, चीज याने बटर, मकगा इसे कहते हैं, फुलस, दाले होती है, सोया मी, एग, मी, फिश, पीज याने मटले, ठीक है, इन में जाहता प्रोटीन होता है, अब प्रोटीन क्या होता है, स्टुटेंट्स, इसे लाइक बड़ी बड़िग फोट, ठीक है, अब कार्गोईडर्ड क्या होता है, हमारा हमें, एनर्जी मिलती थी, एन्ड प्रोटीन वारी चीज़े खाने से, अप्टीन खाने से हमेरा क्या होता है, प्रोटी बड़ी बड़िग होता है, ठीक है, जो हमारी बड़ी है ना, प्रोट प्रोपरली होती है, और जो हमारा, जो सेल्स होते हैं, टिश्यूस होते हैं, वो प्रोपरली रिपैर होते तो इसमें मिलता है इंसाइब चीजों में थी है तो इस फूट आपशक्था होती है क्योंकि उनका बॉडी होता है बचपच में जो प्रॉपर्ली अलों भरोध मिलेगी तो एक एक हैल्क हो जाता है प्रॉपर्ली उनका बोडी फॉंशनिंग के लिए ठीक है तो इसलिए जो छोटे बच्चे होते है चिल्रन जो होते हैं तो उन्हें प्रोटीन वाली चीजे खाने किलाना बहुत ज़्यारी हो ठीक हो गशी है जिसने चिकनाज जाधा व इसरे हमारा बॉड पडेश होने की चांसे जने मोटापा का चंसे होता है तो जिसमें किसमें होता है वाउनल जाओ निन को गर्में खातें ओल, गर्में आपने सुना होगा अगर किसी को मुटापा होता हि को इंसान Gest 2023 में कहा एक शि신वा भीजाइते हैं खी बटर को साइड मॢँदशे रहा है Okay students, see here, food, rich and fat, किस किसमे होता है, fat अगे निसा है सक्से पहले, oil निसा है, then ghee, butter, okay almonds, groundnut, and cashew, ठीक है, तो किसमें होता है, fat, oil में होता है, घी जो हम खाते हैं डेडी में उसमें, butter या अगे, किसमें नानिक आपाता, oil में जो बादा होते हैं, ground, cashew, यानिक काजू, इन में बहुत जादा क्या होता है, fat होता है, जिक से हमारी body जो है ना warm रहती है, कैसी रहती है, warm यानि गर्म, यह साही चीज़ें हम उसमें नीदे से कि बादा हो, cashew, groundnut होई, और यह कि, normally हम क्या करते हैं, जादा थंडियों में जादा अप्टेम करते हैं, क्यों करते हैं, हमें गर्मी देते हैं, okay students, so these food items are rich in fat, our body needs very small amount of fat, लेकिन जिस सरीके से हमें protein और carbon hybrid, हमारी body में उती जादा requirements for the students, energy giving होता है क्योंकि यह और यह और body building, but, जो fat होता है, इसकी बहुत ही छोटी मात्रा हमारे body को required होती है, बहुत ही small amount में इसकी जरूरत होती है, बहुत ही small amount चाहिए होता है, आपने खाए तबा, क्योंकि आपकर इससे जादा अप्टेम करेंगे न, तो क्या होगा हमारे body में, हम क्या हो सकते हैं, हम obese हो सकते हैं, हम मोटे हो सकते हैं, so our body needs small amount of fat, if we eat more amount of fat than our body needs, extra fats to our body, ठीक है, तो क्या होगा है, जादा चीज़े ही को आपके खरेंगे, और बटर जादा खाएंगे, तो क्या होगा, यह साधी चीज़े हैं हमारा extra fat, हमारे body में extra fat बना देता है, ठीक है, आप देखोगे कि जो मोटे इंसान होते हैं, क्योंकि जो इनो, skin जो लटकने लग जाती है, क्यों होता है ज्यादा, जो shape है उनका थोड़ा सा, एक्स्ट्रा उपते जाता है, बढ़ जाता है, so this makes us overweight, मोटे हो जाते हैं, क्या होता है, overweight हो जाते हैं, क्यों होता है, यह सारी चीज़ों को खाने से, अप्टेन करने से, and sometimes obese, obese हो जाता है, यानि हम मोटे हो जाते हैं, correct, so we should eat small amount of fat, यानि हमें fat खाना चाहिए, fat वानी चीज़ों को अप्टेन करना चाहिए, पर हमें very small point बेंगे, ठीक है, जादा हमी खाना चाहिए, उससे obese हो सकते हैं, you know, हमारे अंदर diseases होने के जाला chances होते हैं, अगर हमें और एक दी जादर cholesterol बढ़ सकता हैं और या आपने सुना ही होगा, तो यह सारे चीज़े हमें small amount पे लेनी हैं, आप खाऊ बढ़ें, थोड़े amount होने, okay students, so today we have studied about protein and fat, जो हमारे 3 nutrients complete हो चुके है students, and this is your homework, आपनी carbohydrates, protein and fat, okay, यह आपका हुंगा कैसे घर पर आप बीव करो, okay students, thank you.